कि आपके बिना मेरी कोई अस्तित्व ने है मेरा कोई जीवन में हमेशा गोसस करता हूँ कि आपके प्यार से बड़ा हूँ प्यार से बड़ा ही रहा हूँ आज ये इवाद इवस है स्वामी विवेका नंधी आज ही के दिन संभोधित किये थे और आज इवाद इवस है और मैं भी जिस तरह स्वामी विवेका नंधी इवाओं के दिल पर राज करते हैं आज भी मैं भी कोसिस करता हूँ कि अपने व्याओं के लिए, अपने भाईयों के लिए, अपने बहनों के लिए कुछ है साही करूं ताकि मैं जिस तरह आप लोगों ने प्यार देकर मुझे बड़ा किया है उसी तरह मैं आजीवन ऐसे ही बड़ा होते रहूं जब तक जीओं आप सब के महबबत से जीओं एक मेरी शिनेमा बनी और मैं जहां एक और बात कि मैं स्वामी बिबेका नंद की तरह जीरो से हीरो बना हूँ उन्होंने जीरो पे साथ दिन तक बोलते रहा गए और पूरी दुनिया देखती रही उनको मैं भी जीरो से हीरो बना हूँ और आप सब के बड़ुलत बना हूँ मैं किसी को नीचा गिराना नहीं साहता हूँ इंडेश्टी में आज तक एक सक कोई भी इंसान मुझे परमोट नहीं किया मेरे कभी गाने आते हैं हिंदी के हो या जजपुरी के हो कभी किसी स्टार ने मेरे बारे में बोला नहीं कि खेसारी भीया का गाना या खेसारी बाबू का गाना या खेसारी जी का गाना या खेसरिया का गाना इस दिन को रिलेज होगा आप सब जरूर देखिएगा बागी किसी कभी होता है तो सारे स्टार सारे लोग फर्मोट करते हैं बड़ मुझे किसी की जरूरत ही नहीं है मुझे जरूरत जिसकी है वो मेरे साथ है वो है मेरी जनता मुझे कागज की फुलो से खुस्बू लेने की जरूरत नहीं है ये बनावती लोग हैं कि मैं जब से आया हूं किसी ने मेरा सपोर्ट ने गिए किसी इस्टार ने दिनेस भीया ने मुझे प्यार दिया था मनोझविया के घर पे यौखा भी उनका युगदान है मेरे लिए तो कि उनके घर पे में रहा हूँ, खाया हूँ तो मैं किसी को भूल नहीं सकता दिनेस भिया ने पहली फिली मेरी जब रिलिज हुई थी तो दिनेस भिया ने मुझे सपोर्ट किया था अपने पाल से पैसा देकर अलोग भिया को अभे भिया का उगदान से निशान तुजवल के उगदान से वो मेरे सिनेमा रिलिज हुआ साजन चले ससुराल तो उसमें दिनेस भिया का बहुत बड़े उगदान था अधरवाई किसी ने मुझे सपोर्ट नहीं किया अभी आने वाले लोग जो है वो भी जो है वो भी नो तो किसी का गाना रिलिज होता है या सिनेमा रिलिज होता है तो सारी भीड जाते हैं कि नहीं उसको चलाना है तो जाकूर आखे साया मार सके न कोई मुझे इन कागज के फूलों की जरूरत ही नहीं है ये मैं आज चार दी से इतना डिश्टाफ हूँ तीन दी से कि साइद उसका अंदाजा किसी को नहीं होगा सिर्फ इसलिए कि क्यों यार बोलते तो सब हैं मैं सुबह सुबही अपने गलतियों की समा भी मांगा सबसे उसके बावजूर भी मस्ती मजाक हसी आप गाना भी गाते हो तो मेरे जीला को बदनाम करने पर लगे हुए हो सब के सब कोई गा देता है कि छपरा साही लवंडा छपरा के लवंडा के बारे में जानते हैं विखारी ठाको कोई जानता है मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ तकलीफ होती है, चपरा के लोटना, चपरा सारं जो है, वो तीम जीला को, दो जीला उसके कबजे में रहता है, दो जीला का प्यार उसको मिलता है, मैं हर जीला मेरे लिए से करिये, चाहे वो चपरा हो सिवान हो, गुपाल हो, मुतिहारी बेतिया, रक्षौल मुझफर पूर स सासाराम डिहरी रोहतास से लेकर मुझे लगता है कि यूपी लखनाउ से लेकर बनारस से लेकर और अरंगाबाद से लेकर मैं दुनिया की हमारे भजपुरी शमाज को जो लोग प्यार करते हैं सारे जिला मेरे अपने मा है, अपनी बाप है, अपनी बैने हैं हमारी, शपरा, शिवान गौपाल गंत की चविली लोग रहती है, वहां भी प्राह्मन कुल के लोग रहते हैं, मैं भी बाध नहीं कर रहा हूँ, पर तकलीफ होता है, ये तकलीफ है, आप किसी को नीचा गिराना चाहते हो, किये क्योंकि मैं जमीन का आद में है जमीन पे बड़ा खुशूरत रुखता है और आज तक मैंने जमीन नहीं छोड़ी इसलिए मैं कभी फलेट में नहीं रहा जमीन का इनसान हो जमीन पे रता हूं और जमीन के लोगों से महबबत होती है मुझे इसलिए आज इवा दिवस है इसलिए मैं लाइव आया कि इवाओं के बदवला थी आज मैं लिटी चुखा बेच करें गरीब का बेटा आज यहां तक पहुंचा है तो अपने इवाओं के दम पे अपने माँ आपके आसरवाद और अपने बहनों के प्यार से पहुंच तक आप इतने दिस सब के सब मेहनत कर रहे हों कि सारी को खाणने के लिए उतना मेहनत अगर खुद पर किये होते तो सायथ कुछ बन वे होते आप लोग तो मैं कुछ लोगों की बाते कर रहा हूं मैं पुरी इंडेस्टी की बात नहीं कर रहा हूं कुछ लोगों की बात कर जो कि मुझे नीचा दिखाने की कोसिस करते हैं, मुझे समिधान मत सिखाईए आप, समिधान में क्या होता है, आप खुद के लिए समिधान बनाएए, हमारे लिए समारा समिधान जो है, वो हमारी जनता है, हमारे लोग हैं, हमारे अपने हैं, और हमारे अपनों में पुरी रबाप ही नहीं, हमारे बच्चे ही नहीं, हमारे बीवी ही नहीं पुरी शमा जाती है जो भजपुरी को समस्की यह विबाद सुरू होने का कारण एक ही है एक बहुत अच्छा सेनेमा मेरे हम लोग बनाज लिये हैं सायथ उस सेनेमा को तो मुझे नीचा दिखाकर उस सिनेमा को तार्गेट किया जा रहा है, आके उस सिनेमा ना चले, दुलहन हो ही जो पियामन भावे, अभे भी आज से प्यार आ गई है असकर लोगों को, प्यार दिखाकर क्या है, कुछ मिल जाने वाला है, नहीं मिलेंगे कुछ, क्योंकि आपक और आपका बिचार धारा ही आपको आगे बहाएगा, चमचाई करने से इंसान बड़ा नहीं होता, ऐसा होता तो ये पुरी जनता को भगवाद जिसको मानता हूँ, तो मैं दस चमचा ही पाल लेता, या किसी का चमचा बनके अपने जीवन को चला लेता, खाना बनने के तो दुलहन होई जो पिया मन भावे जिसके डरेक्टर रजनी समिस्रा है हमारे, अच्छा बनाया है, भजपरी हो कुछ सीख दिया है, भजपरी में अची सुरूआत उन्होंने की है, अभे भिया उसके परडूसर है, निशांत उजवल उसके डिश्ट वीटर ही, ति ये सा डतारी को रिलिज हो रही है यानि की पर्सों अब आप लोगों को ये बताना है कि अच्छी सीनेमा को आप cottonus को चलाना है कि नहीं चलाना ये मेरे जनता डिशाइड करेगी आप मुझे लोग आपको क्या लगता है कि आप मुझे बरबाद कर दा लोगे जब मैं कुछ नहीं था न तो भी मुझे जीने की आदत थी जब हमारे पास 10 रुपे क्या उकात नहीं थी तभी मैं बड़ा सा लिंता से जीता थी किसी को मैंने कभी तकलीफ नहीं थी ये पूरी इंडिस्ट ठेस पहुंचाने की कोई कुछ नहीं कि हां कुछ गल्तिया हमसे होई और सारे लोग मेरे बड़े भाई की तरह है चाहे ओदिनेश भी आओं पौन भी आओं यारभी भी आओं न मनोज भी आओं जितने भी लोग हैं सब लोग मेरे गार्जियों से रुप हैं इनसे हमेशा कि इनका आधर किया हो मैं अपने सेनियर का हमेशा अपने बाप की तरह पूछता हूं उसका रिजन जानते हैं क्या है क्योंकि उनको देखकर मैं बड़ा हुआ हूँ तो ये सब आप लोग को नहीं सीखना चाहिए कि सारी से मेहनत कैसे हो तो है ना एक बार पूछिए का इन्डिश्टी बताएगी आप सके जे मेहनत कैसे किया जाता है उसका उधारन के सारी लल यादो होता है लिटी बेचने वाला आदमी ना इश्वर ने सकल दिया ना इश्वर ने परस्णाल्टी दी ना चेहरा दिया ना अच्छी गाईकी दी गाता भी अच्छा नहीं हुँ मैं अब आज बहुत ठीक नहीं है मेरी साइद मुझे लगता है लेकि यही अब आज जनता के दिल पे राज करता है क्योंकि जनता मुझे प्यार करती है आपको अच्छा लगता है नहीं लगता है मुझे घंटा फर्क नहीं परता मुझे कोई फर्क नहीं पर था कि आपको कितना अच्छा लगता हूं आपके अच्छे लगने से मेरे जीवन नहीं चलती है क्योंकि आप भी उस जन्ता को अच्छा लगते हो तभी आपको सपोर्ट करती है जन्ता अच्छा काम पर फोकस करेंगे तो साइद हमें समिधान सिखाना बन करें आप लोग हमें समिधान में जाने की जरूत नहीं हमारा समिधान और हमारा करम, हमारा धरम हमारी जीवन, हमारी खुशी, हमारी दूप, जो भी है हमारी जनता है जिसके बदवलत मैं आज यहां तक पहुंचा हूँ उस चिनिमा को आप रोक नहीं सकते हैं चलने से और यह परसो मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ जितने लोग मुझे मुझे मुहबबत करते हैं जो नहीं करते हैं मैं उनके लिए भी द्वाई करता हूँ उनके इश्वर उनको हमेशा उन्नती दे सुक्सांती दे उनके जीवन में हर वो चीज़े आए जो मुझे गाली देते हैं वो भी मेरे प्यारे भाई हैं उनको लगता होगा कि मैं गलत हूँ तो उनको गाली देने से मैं कभी नहीं रोख सकते उनको लगना चाहिए कि हाँ मेरा भाई गलत है बट मुझे ऐसा लगता है कि आज इवादिवस के दिने मुझे लाई वाने की जरुवती से ले पड़ी कि मैं आज कल कल रात अपने मां को लेके आया मां का तवियर ठीक नहीं रहता है तो गांपे ठंडा भी है तो मैं अपने ममी पपा को बहुत प्लार करता हूँ तो कि दुनिया में बीबी दुबारा आ सकती है मा बाप दुबारा पैदा किया नहीं जा सकता हमारी बीबी मुझे छोड़के चली जाएगी तो साइध हम अपने दूसरी साधी कर सकता हूँ बेटा पैदा नहीं होगा दूसरा बेटा पैदा हो सकता है हम टाइम दे दे अपने फैमिली को तो बट मा को हम पैदा नहीं कर सकते पीता को पैदा नहीं कर सकते इसलिए मुझे लगता है कि माँ बाप का प्यार जीवन में उससे बड़ा प्यार कुछ होता ही नहीं तो कोसे साभ भी करिएगा कि माँ से बढ़कर और बीता से बढ़कर बीबी के बातों में आकर कभी माँ को तकलिफ मत दिजिए अपने पिता को कभी तकलिफ मत दिजिए तो बस में रिक्वेस्ट करने आया हूँ आप सबसे कि 14 तारी को हर जगा मेरी सिनेमा रिलिज हो रही है और उस सिनेमा को रोकने की यह साजिस्ति कि ताकि खेसारी को हम दुनिया के नजर में गिरा दे और इसका सिनेमा एक खुबसूरत सिनेमा जो कि बहुत दिन बाद इतनी अच्छी एक सिनेमा बनी है जो कि एक परिवार से टच है एक एक ऐसे एक एक चाटी के मार नहीं है भाई इसमें यह वो ठापड़ों ने की खेलिया उसके बावजूद भी लोगों ने इतना प्यार दिखाया है उस सिनेमा के प्रति यह आप सब का बढ़पन है कि हमारी सिनेमा अच्छी कहानीओं से चलती है क्योंकि हमारे घर में इतनी अच्छी कहानी इसलिए मैं आज अपने युवाओं के लिए आया अपने भाईउं के लिए अपने बेहनों के लिए आया में लाई क्योंकि आज इवादिवस है और स्वामी विवेका नंद के ही भीचारधारा पे मैं चलता हूँ मैं करम पे विश्वास करता हूँ भी बाद पे नहीं किसी को नीचा दिखाने के लिए मजाक नहीं उड़ाता मैं उसका जबकि मैंने अपने गल्तियों की छमा सुबा सुबा उठते ही जब मुझे रेलाई जब मुझे पता ही नहीं था कि मैंने क्या बोला है बोलना कुछ और बोला कुछ और गया था उसके लिए मैंने शौरी बोला था उसके बावजूद आप लोग हस हस के और मजाक उड़ा रहे हो क्यों उससे चार सिनेमा ज़ादा मिल जाएगे आपको बना तो लोगे बेशने के लिए भी तो फ्लेटफर्म चाहिए न विकेगा कहा जिसको जनता का प्यार होता है न उसको हर आदमी का प्यार मिलता है यहां तक रह गई अभे भिया का सवाल निसान तो जवल का सवाल तो यह मेरे अपने हैं अपने थे अपने रहेंगे और इनके पास मैं काम के वज़े से नहीं हूँ उतनी मुहबबत और उतना सलिंता और उतना प्यार इनको देता हूँ अगर वो मुझे बेटा मानते है तो उनको मैं अपना बड़ा भाई और फादर ही मानता हूँ संसकार के मामले में मैं संसकार को सबसे उपर रखता हूँ उसके बाद ही पुरी दुन्य है और ये हमारा भजपुरी संसकार नहीं संसकार की ऐसी पुतला है कि हमने अपने रिष्टों को काईम रखने के लिए पर्व तेवहार बना दिया हमारे मा के लिए अलग तेवहार है, पिता के लिए अलग तेवहार है, बहन के लिए अलग है, बेटे के लिए अलग है, तो कहीं न कहीं हमने तेवहार में कनभट कर दिया अपने रिष्टों को ताकि इसी पर्व के ओज़े से इसी तेवहार के ओज़े से कम से कम हम उस रिष् यह बंगला तो मेरे जनता का दिया हुआ उपहार है आसिरवाद है मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि मैं आज भी जमीन पर ही हूं किसी फ्लेट में नहीं हूं इसलिए मुझे मेरी आउकाद पता है कि मेरी आउकाद क्या है मैं कितना भी उच्छा ओड़ जाओं लकि लेंडिंग मुझे किसी एयरपोर्ट पर ही होना पड़ता है तो बस मैं आप सबसरे रिक्विस्ट करना चाहता हूं कि पर्षो मेरा एक सिनेमा रिलिज हो रहा है जिस सिनेमा को खतम करने के लिए जिस सिनेमा के उपर साजिस किया जा रहा था अगले दिन ही ठीक है उगलती होई चमा भी मांगा हमने सब कुछ किया उसके बावजूद लोगों ने मस्ती में ले लिए उसको चमचाई का हद होता है यार आटिस्ट होना कलकार होना कलकार बनो ने चमचा क्यों बन गए क्या हो जाएगा कोई पडूसर किसी का जीवन नहीं बनाता है आप खुद अपना जीवन बनाते हो और हम कलकार किसी पडूसर का जीवन नहीं बनाते हैं हम किसी पर दूसर का घर नहीं चलाते हैं हम एक दूसरे के पूरक हैं हम एक दूसरे के सहयोगी हैं हम एक दूसरे के दिल में रहने वाले लोग हैं चमचई से जीवन चलता है कलकार बनो ना सच्चे कलकार सरस्वती के पुत्र है पुत्र बनो आप, सरस्वती के पुत्र कभी गलत नहीं करते हैं, वो ज्यान की पुजारी हैं, मैं किसी के बारे में सोच के भाई जी नहीं खराब कर रहा हूँ अपने समय, जैराम राय जी, भाईया प्रणाम भाईया, मैं किसी के बारे में सोच नहीं रहा हूँ, क्योंकि य नीचा गिरानी का साजिस नहीं था, यह जो भी है, यह नीचा गिरानी के साजिस नहीं थी मेरी, मुझे कोई क्या गिराएगा, मैं आज भी बच्चा हूँ, कल भी बच्चा था और मैं अपने जनता के गोद में बैठता हूँ, सब का बेटा हूँ, मैं लाडला हूँ, इनके गोध में बैठता हूँ मैं, किसी के नीचा गिराने से मेरी अस्तित्व नहीं बरूबाद हो सकती, क्योंकि मुझे नीचा क्या किया गिराओगा excellente उगत provision, तो देखो लाजमीन प्रिपर ही हूँ, जमीन का आदमी गिरता है, अरा दिख़ा दो, देखो भाई ये जमीन ही देखो ये देखो तो जो आदमे खुदी जमीन पे हो उसको अपनी चाह क्या गिरा हो गए मैं सब जो जिनको बड़ा मज़ा हा रहा है नहीं उनके लिए ही बोल रहा हूँ जा तो बस खुद पर फोकस कर लो याद मेरे लकीर को मिटाने वाले सारे मिट गया है और मिट भी रहें दिर पे मिट भी जाएंगे तो कि मैं भग्मान नहीं मैं पुजारी हूं सर्था का फूल अपने जनता के शर्मों में चढ़ाता हूं अपने लोगों में चाहे हूँ वहाँ जात काउंट नहीं करता कि मैं किस जाती से बिलूं करता हूँ मैं क्या हूँ मैं बिहार का बेटा हूँ मैं यूपी का लाडला हूँ मैं जर्खंड का एक सम्मान हूँ जहाँ जहाँ भजपुरी बोली जाती है वहाँ लोगों के दिल में गोद में बैठने वाला एक पुत्र ही उसको कैसे गिराओगे जिसको पुरी दुनिया ने अपने गोद में बैठा लिया है तो मुझे गिराने सच्छा है कि आप खुद के बारे में सोच लोगा और मेरा सिनेमा मैं अपने जन्ता से बस निवेदन करता हूँ कि मैं जानता हूँ कि कोई आदमी मेरे सिनेमा के बारे में एक मिलट लाइब नहीं आया होगा और नहीं कोई आएगा बाकि लोगों का कुछ रिलिज होता है तो सारी पुरी इंडेस्टी लग जाती है कि भाईया नहीं ऐसा किया बबुआ नहीं ऐसा किया बबनी नहीं ऐसा किया आप लोग सपोर्ट करिये सारे लोग भीर जाते हैं कि उसको सपोर्ट करके उसके चीजों को चला दे लेकि कागज के फूल से फुस्बू नहीं आती इनके सपोर्ट करने से आप चीज़ नहीं दिख सकते सपोर्ट उनका चाहिए जो आपको पैदा किया है वो हमारी जनता आपको बढ़ना होगा तो आप जनता के सपोर्ट से आगे बढ़ सकते हैं किसी star के support से नहीं और किसी कलाकार के support से नहीं जो खुद का अस्तिव तो पैदा नहीं कर सकता वो किसी और का क्या करेगा हम कि से मदद मंगेंगे कर किस्से मंगऄ मदद में कि हां मेरा support करो मुझे जरुत नहीं किसी artist की कि मुझे support दे दो, Facebook प्या कि मेरे बारे में बोल दो कि मेरा एक गाना रिलीस हो रहा है, सवरी मत बोलना भाई, मुझे नहीं साहिए, क्योंकि उसके बोलने के लिए मेरी जनता है, मेरी जनता खुदी इतनी एक्टिव और इतना प्यार दे लेती है, अपने आप लोग बोलते हैं कि भाई फिलेक तो करा ही दो, इस करोना काल में भी मैं चाहता हूँ कि न, टीक करा ही दो, इतना टीक करा ही लिए कि, क्योंकि मैं जानता हूँ, ये मुझे नीचा नहीं गिराना था भाई, इनके दिमाग में तो कुछ और चल रहा था, कि एक अच्छा सिनेमा बन गया है उस सिनेमा को हम बर्बात कर दे कि सारी को नीचा दिखा दे कि सारी को लोगों के नजर में गिरा दे तो साथ सिनेमा भी नहीं चलेगा लेकि ये भजपुरी की संबान की बात आ गई है एक अच्छा सिनेमा है देखिएगा तो कहिएगा अगर बुरा लगेगा तो आप भर मतलब मुझे जितना आप गाली दे सकते हैं जितना बोल सकते हैं बोलिएगा मैं कुछ नहीं बोलूँगा लेकि एक बहुत खुबसुरत सिनेमा बन गई है और उसी को खतम करने की साजिस चल रही है और ये कुछ लोगों की साजिस है आप समझ सकते हैं कि कितने कितने लोग होंगे लोगों को तो पता चले गया होगा मुझे बॉलनी की जरूरत नहिंग है आप लोग तो इतने समेजदार है कि बेटा मामा कहेगा लड़का मामा कहने वाला है आज कर लोग बस काम पे फोकस कर लीजिए, हमारे फोकस करने से कुछ होने वाला नहीं है, जीवन में कुछ करना है तो खुद फोकस करिए, और मेरे सिनेमा को आप क्या बरबाद करोगे, बड़े सिदत से काम करता है, लंदन में ठंडी में मरमर के मैंने उस सिनेमा को किया, रजनी समिस्रा अभे भाईया ने, शान तुझवल ने, सारे लोग शमीर अपताब ने, सब ने इतनी मेहनत किया, बासूदा हमारे केमरा में, सब ने हमारे हिरोईन, जितनी, दोनों हिरोईनों ने जम के मेहनत की, सब ने मेहनत किया, अपना हेंडे 10-10 परसंट सब ने दिया, और एक इतनी कि हम नीचा दिखा देंगे तो साइद दुनिया सिनिमा को इनिशियल नहीं देखिए अब मैं आज इवा दिवस पे मैं अपने इवाउं से कुछ मांगना चाहता हूँ कि तकलीफ में मैं सारे बाते बोल रहा हूँ मैं आता लाइप बड़े हासके आता हूँ मैं आप लोग भी जानते हैं कि मेरे जीवन में मस्ती ही सब कुछ है को करता हूँ मस्ती है तो मैं जाता हूँ कि जितने लोग सपोर्ट करते हैं मुझे किसी आज तक आप लोगों ने देखा होगा कि कोई कलाकार मेरे लिए कभी वेडियो नहीं बनाए कुछ जो मेरे भाई जो मुझे प्यार करते हैं बैसारी मेरे बारे में बोलते हैं मैं उनका सम्मान भी करता हूँ क्योंकि मेरे प्यारे भाई है और उनलोग बोलते हैं मेरे बारे में तो अच्छा भी लगता है ऐसा नहीं कि बुरा लगता है क्योंकि वो मुझे मुझे मिला है वो मुझे जानता है जो मुझे नहीं मिला है वो मुझे क्या जानेगा और मैं अपने जनता से रूबारू मिलता हूँ, उसका रिजन है, एस्टडम दिमाग में नहीं, परदे पे है, मुहबत परदे पे नहीं, वो इनके बीच में है, परदे पे आप मुहबत देखते हूँ, इस क्रिप्ट के हिसाब से होता है, लेकि मैं रियल में अगर मुहबत क पुरी दुनिया जाती है, और पुरी दुनिया मैं हूँ आपका, जो मैं हर तृत पे जाने की कोशिस करता हूँ, हर उस धाम को अपना बनाने की कोशिस करता हूँ, मेहनत, तो आज स्वामी विवेका नंद के बिचार धारा के साथ ही चलता हूँ मैं, जीरू से हीरो बनाओ मैं गरीवी मैंने देखी है मत खीसो ठांग मेरी मत बदनाम करने की कोसिस कर रहे हैं ठीक है और जहां तक सिनेमा दुलहन ओही जो पिया मन भाव है अभे भिया के बैनर की सिनेमा यसी फिलिम की है खिसारी लालियादो उसमें एक्टर है रजनीश मिस्रा डिरेक्टर है और नि जहां जहां भी वजपरी समाज के लोग मुझे महबत करते हैं कल बता दो यार लीज बता दो कल ऐसा कुछ कर डालो कि इनको समझ में आये कि जाको राखे साया मार सके नको और मेरे साया आप सब हैं और इनको बताओ जहां कि सारी आपके आपसे कितना प्यार करता है और आप सारी सुपकावना चाहुदा को बताईए कि आप मुझे कितनी मुहबबत करते हैं लाठी चार्ज नहीं होना चाहिए बस ब्लेक टिकट होना चाहिए लभी आल टूट परो अपने प्यारे बेटा के लिए अपने भाई के लिए लब यू